Hello everyone, welcome back to Deesha Classes. उम्मीद करती हूँ मेरी वीडियोस और मेरा कंटेंट आपको पसंद आ रहा होगा। मेरी मार्केटिंग की वीडियोस आपको किसी न किसी एग्ज़ाम को प्रिपेयर करने में या आपके बिजनेस को ग्रो करने में ज़रूर हेल्पफुल होंगी। आज हम डिस्कस करेंगे PHILIP KOTLER की बुक का चैप्टर नंबर 18 पार्ट 34। इस चैप्टर के भी 33 पार्ट्स ऑलरेडी अपलोडेड हैं मेरे चैनल Deesha Classes पर। अगर अभी तक आपने वो नहीं देखे तो आप मेरी मार्केटिंग की प्लेलिस्ट को विजिट कर सकते हैं। उस मार्केटिंग की प्लेलिस्ट में आपको इसके अलावा भी PHILIP KOTLER की बुक के 7 चैप्टर्स और मिलेंगे, वो भी आप वहाँ से देख सकते हैं। चैप्टर नंबर 18 हमारा है मैनेजिंग मास कम्युनिकेशंस। अगर हम कम्युनिकेशन के मेथड्स की बात करें कि किन के थ्रू एक कंपनी अपने टारगेट मार्केट के साथ या कस्टमर्स के साथ कॉन्टैक्ट बना सकती है, कम्युनिकेट कर सकती है, तो PHILIP KOTLER की बुक में वो 8 मेथड्स हैं। उन 8 मेथड्स में से 4 ऐसे कम्युनिकेशन के मेथड हैं जिनके थ्रू आप अपनी कम्युनिकेशन को मास लेवल के टारगेट ऑडियंस तक पहुंचा सकते हैं। वो 4 मेथड्स हमारे हैं advertising, sales promotion, events and experiences and public relations. इन चारों ही मेथड्स को डेवलप करने का, डिज़ाइन करने का या इनका प्रोसेस क्या है, किन किन स्टेप्स को हमें फॉलो करना पड़ता है, वो हम इस चैप्टर में डिटेल में डिस्कस कर रहे हैं। एडवर्टाइजिंग को और सेल्स प्रमोशन को हम डिटेल में डिस्कस कर चुके हैं। हमने स्टार्ट कर रखा है हमारा थर्ड कम्युनिकेशन का method, events and experiences. Events and experiences में हम डिस्कस कर चुके हैं ऑब्जेक्टिव्स कि मार्केटर्स इतना पैसा लगा के इवेंट्स को क्यों स्पॉन्सर करते हैं, उनके क्या ऑब्जेक्टिव्स होते हैं, उसके पीछे के जो 8 रीजंस हैं उनको हम डिटेल में डिस्कस कर चुके हैं। लास्ट हम डिस्कस कर रहे थे MAJOR SPONSORSHIP DECISIONS कि जब भी कोई मार्केटर किसी इवेंट को स्पॉन्सर करता है तो उसके लिए उसको कौन से मेजर डिसीजंस लेने पड़ते हैं, या फिर आप कह सकते हैं प्रोसेस क्या होता है। इस प्रोसेस में 3 स्टेप्स हैं या आप कह सकते हैं 3 डिसीजंस हैं जो एक मार्केटर को लेने पड़ते हैं जब भी वो किसी इवेंट को स्पॉन्सर करता है। तो पहला जो हमारा डिसीजन है या स्टेप है वो है चूजिंग द अप्रोप्रिएट इवेंट, क्योंकि बहुत सारे इवेंट्स ऑर्गेनाइज किए जाते हैं, हर एक मार्केटर हर एक इवेंट को तो स्पॉन्सर नहीं करेगा। तो सबसे पहले मार्केटर को चूज करना है एक अप्रोप्रिएट इवेंट जिसमें उसका टारगेट मार्केट के ऑडियंस आते हों, या टारगेट जिस मार्केट को वो करना चाहता है उसके जो कस्टमर्स हैं वो उस इवेंट में इंटरेस्ट रखते हों। उसके बाद सेकेंड स्टेप हमारा है designing the optimal sponsorship programme. जब आपने इवेंट को चूज कर लिया कि हम इस इवेंट को स्पॉन्सर करेंगे, फिर उसके लिए आपको एक स्पॉन्सरशिप प्रोग्राम भी डिजाइन करना है। क्लियर? थर्ड हमारा फाइनल जो स्टेप होगा वो है measuring the effects of sponsorship. Finally हम क्या करेंगे अपनी स्पॉन्सरशिप के इफ़ेक्ट्स को मेज़र करेंगे, रिजल्ट्स को देखेंगे कि जो हम ऑब्जेक्टिव लेके आए थे स्पॉन्सरशिप के लिए, क्या वो ऑब्जेक्टिव फुलफिल हुआ है, क्या हमारी स्पॉन्सरशिप के बाद हमारे इफ़ेक्ट्स आए हैं। क्लियर? तो इन तीन स्टेप्स को हमें फॉलो करना होता है जब भी हम किसी इवेंट को स्पॉन्सर करते हैं। पहला जो हमारा स्टेप है इवेंट को चूज करने वाला, वो हम लास्ट वीडियो में कवर कर चुके हैं। आज हम सेकंड और थर्ड स्टेप को कवर करेंगे। सेकंड स्टेप हमारा है, जब आपने इवेंट को चूज कर लिया, उसके बाद है डिजाइनिंग स्पॉन्सरशिप प्रोग्राम। आपको अब स्पॉन्सरशिप के साथ साथ एक प्रोग्राम भी बनाना पड़ेगा। Many marketers believe the marketing program accompanying an event sponsorship ultimately determines its success. ये कह रहे हैं बहुत सारे मार्केटर ये मानते हैं कि जो आपने इवेंट स्पॉन्सर किया है वो तभी सक्सेसफुल होगा जब उसके साथ आपने कोई एक अच्छा सा मार्केटिंग प्रोग्राम भी बनाया हो। हर एक इवेंट को स्पॉन्सरशिप करने के साथ साथ आपका एक मार्केटिंग प्रोग्राम भी होना चाहिए, तभी आपकी स्पॉन्सरशिप आपको सक्सेस दिलवाएगी। At least two to three times the amount of the sponsorship expenditure should be spend on related marketing activities. तो ये कह रहे हैं जितना अमाउंट आप अपनी स्पॉन्सरशिप पे खर्च कर रहे हैं उसका at least two to three times आपको रिलेटेड मार्केटिंग एक्टिविटीज़ पे भी स्पेंड करना है। मतलब ऐसा नहीं है इवेंट को स्पॉन्सर कर दिया तो उसके रिजल्ट्स आपको मिल जाएंगे, उसके इफेक्ट्स आपको मिलेंगे। उसके साथ साथ आपको एक मार्केटिंग प्रोग्राम को भी तैयार करना पड़ेगा। मार्केटिंग प्रोग्राम में आपकी रिलेटेड मार्केटिंग एक्टिविटीज़ आ जाती हैं, वो उस पर भी आपको खर्च करना पड़ेगा, तभी आपको सक्सेस मिलेगी उस स्पॉन्सरशिप से। क्लियर? उसके बाद जब हम EVENT CREATION की बात करते हैं, EVENT CREATION मतलब इवेंट्स को ऑर्गेनाइज करना, is a particularly important skill in publicising fund raising drives for non profit organisations. ये कह रहे हैं जो हमारी नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशंस होती हैं, तो नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन का जो मोटिव है वो प्रॉफिट कमाना तो है नहीं। इन ये जो ऑर्गेनाइजेशंस होती हैं ये सोसाइटी के किसी इशू पे काम करती हैं, जैसे किसी भी इशू पे जो हमारी सोसाइटी के प्रॉब्लम्स होती हैं उन पे ये ऐसी ऐसी ऑर्गेनाइजेशंस काम करती हैं। या आप चैरिटी फंड कर सकते हैं, या जो चैरिटी के लिए सोसाइटीज़ होती हैं, इनका जो मोटिव होता है वो प्रॉफिट कमाना नहीं बल्कि सोसाइटी को सर्विस देना होता है। तो जो नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशंस हैं ये बहुत सारे इवेंट्स को ऑर्गेनाइज करती हैं। इवेंट्स को जब ये ऑर्गेनाइज करती हैं तो इनका जो इम्पॉर्टेंट काम होता है इवेंट को ऑर्गेनाइज करने का, वो होता है फंड इकट्ठा करना। और उस काम में इनके पास अच्छे से अच्छी स्किल्स होनी चाहिए। इवेंट ऑर्गेनाइजेशन या हम कह सकते हैं event creation particularly important skill है किसके केस में? नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशंस के केस में, जिनको फंड इकट्ठा करना है। तभी तो उनके पास फंड आएगा और तभी वो उस प्रॉब्लम पे या इशू पे काम कर सकते हैं। तो नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशंस के लिए EVENT CREATION सबसे इंपॉर्टेंट स्किल है अगर उन्हें पब्लिक से फंड इकट्ठा करना है।
Fund raisers have developed, जो ये फंड रेजर्स हैं, जो नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशंस हैं या चैरिटीज़ हैं या जो भी हैं, have developed a large repertoire of special events including anniversary celebration, art exhibitions, auctions, benefit, uh, benefit evenings, book sales, cake sales, contest. तो ये बहुत सारे इवेंट्स के नाम इन्होंने दे रखे हैं। तो ये कह रहे हैं जो भी हमारे नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशंस हैं या चैरिटी फंड्स हैं, वो क्या है, उनके पास एक बहुत सारे स्पेशल इवेंट्स का लिस्ट है, लिस्ट ऑफ सप्लाई साइड, मतलब वो इतने सारे इवेंट्स ऑर्गेनाइज करते हैं फंड को इकट्ठा करने के लिए। और जो EVENT CREATION या ऑर्गेनाइजेशन की स्किल है वो मोस्टली किसके पास होनी चाहिए, नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशंस के पास, जिनको फंड इकट्ठा करना है। क्लियर? उसके बाद More firms are now using their names to sponsor arenas, stadiums and other venues that hold events, spending billion of dollars for naming rights to major North America sport facility. ये कह रहा है आजकल क्या हो रहा है, इवेंट्स को स्पॉन्सर करने के साथ-साथ बहुत सारी फर्म्स अपने नाम से स्पॉन्सर करती हैं किन चीज़ों को, जैसे कोई भी एरिनाज बन रहे हैं, स्टेडियम्स बन रहे हैं या कोई भी अदर वेन्यूज जहां इवेंट्स करवाए जाते हैं उनको स्पॉन्सर करते हैं। अब कंपनीज इवेंट्स को स्पॉन्सर नहीं कर रही है, जहां इवेंट्स होते हैं उन प्लेसेस को कर रही है, जैसे स्टेडियम्स को बनाने में पैसा कंट्रीब्यूट कर रही है, या जो हमारे अदर वेन्यूज हैं जहां इवेंट्स ऑर्गेनाइज किए जाते हैं, या फिर एरिनाज है, मतलब ऐसा पब्लिक गैदरिंग का एक एरिया जहां सिटिंग होती है, जहां आप इंटरटेनमेंट के या कंसर्ट के शोज देख सकते हैं। तो ऐसे ऐसे प्लेसेस को स्पॉन्सर कर रहे हैं आजकल की फर्म्स, इवेंट्स को स्पॉन्सर नहीं कर रहे हैं, वो क्या कर रहे हैं, उन प्लेसेस को स्पॉन्सर कर रहे हैं जहां इवेंट्स ऑर्गेनाइज किए जाते हैं। Spending billion of dollars for naming rights to major North America sports facility. जितनी भी हमारे नॉर्थ अमेरिका में स्पोर्ट्स की फैसिलिटीज़ हैं उनको जो मोस्टली स्पॉन्सर कर रही हैं वो हमारी फर्म्स ही कर रही हैं, फॉर नेमिंग राइट, सिर्फ अपना नाम उससे जुड़वाने के लिए, सिर्फ अपनी पब्लिसिटी करने के लिए या अपनी ब्रांड की इमेज बनाने के लिए। But as with any sponsorship, the most important consideration is the additional marketing activities. लेकिन बेशक आप किसी भी चीज़ को स्पॉन्सर करें, स्पॉन्सरशिप में जो मेन इंपॉर्टेंट कंसिडरेशन है वो हमारी होती है एडिशनल मार्केटिंग एक्टिविटीज़, जो अभी मैंने आपको यहाँ भी बताई थी कि जब भी आप किसी भी इवेंट को स्पॉन्सर कर रहे हैं या किसी ऐसी प्लेस को स्पॉन्सर कर रहे हैं जहाँ इवेंट्स ऑर्गेनाइज होंगे, तो मेन आपका है कि आपके पास एक मार्केटिंग प्रोग्राम भी होना चाहिए उस स्पॉन्सरशिप को अकम्पनी करने के लिए, तभी आपकी जो स्पॉन्सरशिप है वो सक्सेसफुल हो पाएगी। क्योंकि अगर आप रिलेटेड मार्केटिंग एक्टिविटीज़ पे खर्च नहीं कर रहे तो अकेले स्पॉन्सरशिप आपको रिजल्ट्स नहीं देगी। स्पॉन्सरशिप के साथ साथ आपका एक बढ़िया सा मार्केटिंग प्रोग्राम भी होना चाहिए जिसमें कुछ रिलेटेड मार्केटिंग की एक्टिविटीज़ होनी चाहिए, तो जाके आपकी जो इवेंट स्पॉन्सरशिप है वो सक्सेसफुल हो सकती है। और EVENT CREATION या ऑर्गेनाइजेशन का भी हमने देख लिया, पर्टिकुलरली किस केस में, नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन जिनका काम क्या है, फंड रेज करना, उनके लिए इंपॉर्टेंट है कि उनके पास ऐसी स्किल्स होनी चाहिए कि वो अच्छे से अच्छे इवेंट्स को ऑर्गेनाइज कर पाएँ या हम कह सकते हैं क्रिएट कर पाए, तभी उनके पास फंड इकट्ठा हो सकता है। और फिर हमने देख भी लिया जितने भी ये फंड रेजर हैं, जिनको भी फंड रेज करना है पब्लिक से, उनके पास लिस्ट ऑफ स्पेशल इवेंट्स हैं, जैसे वो एनिवर्सरी सेलिब्रेशन करते रहते हैं, आर्ट के एग्जीबिशंस लगाते रहते हैं, ऑक्शंस करते रहते हैं, बुक सेल्स करते रहते हैं, या हम कह सकते हैं टूर्स करते रहते हैं, और है हमारे फैशन शोज़ होते रहते हैं, डांस होते रहते हैं, डिनर्स होते रहते हैं। तो इस टाइप के इवेंट्स वो ऑर्गेनाइज करते रहते हैं। क्लियर? उसके बाद हमने देख लिया कि भी इवेंट्स को स्पॉन्सर करने की बजाय आजकल फर्म्स क्या कर रही हैं, प्लेसेस को स्पॉन्सर कर रही हैं जहां इवेंट्स ऑर्गेनाइज किए जाते हैं। क्लियर? उसके बाद जो हमारा फाइनल थर्ड स्टेप है, मेजरिंग द स्पॉन्सरशिप एक्टिविटीज़। अब फाइनली आपने स्पॉन्सर भी कर दिया, तो अब आपको मेजर करना है उस स्पॉन्सरशिप एक्टिविटी के क्या इफेक्ट्स हुए हैं, जो भी आपका ऑब्जेक्टिव था, क्या आपको रिजल्ट्स मिले हैं। It is a challenge to measure the success of events. ये कह रहा है अगर आपने एडवर्टाइजिंग करी है उसका इफेक्ट मेजर करना ईजी है, आप सेल्स को देख लो, सेल्स इंक्रीज हुई है या नहीं। आप कम्युनिकेशन इफेक्ट रिसर्च कर लो कि कम्युनिकेशन पे क्या इफेक्ट हुआ है, मतलब हमारी अवेयरनेस बढ़ी है, नॉलेज कस्टमर्स को हुई है या नहीं। लेकिन इवेंट्स की सक्सेस को मेजर करना एक चैलेंज है, क्योंकि आप कैसे पता लगाएंगे कि जिस इवेंट को आपने स्पॉन्सर किया था उसके क्या इफेक्ट्स आपके प्रोडक्ट की इमेज पे या कंपनी की इमेज पे या आपकी सेल्स पे हुआ है, तो उसको मेजर करना एक चैलेंज है। मार्केटिंग मेमो दे रखा है, measuring high performance sponsorship programs, offer some guidelines from industry expert IEG। ये कह रहे हैं इन्होंने कुछ दी है गाइडलाइंस हमें कि भी कैसे कैसे आप कर सकते हो, वो इतना काम का है नहीं। हम आ जाते हैं, दो चीज़ों से आप मेजर कर सकते हैं, एक हमारे पास है सप्लाई साइड का मेथड, एक हमारे पास है डिमांड साइड का मेथड। हम डिस्कस करते हैं पहले supply side methods. For measuring an event success, assess the media coverage. ये कह रहे हैं सप्लाई साइड में आपको क्या देखना है, अगर आप इवेंट की सक्सेस को मेजर करना चाहते हैं तो आप ये देखें कि भाई मीडिया ने आपको, आपके ब्रांड को या आपके प्रोडक्ट के लोगों को कितनी देर के लिए उस इवेंट में कवर किया है। Clear? For example, the number of seconds the brand is clearly visible on a television screen और the column inches of press clippings that mention it. आप ये देखें कि भी कितनी सेकंड्स के लिए, नंबर ऑफ सेकंड्स के लिए आपकी ब्रांड क्लियरली दिख रही थी टीवी की स्क्रीन पे जब वो इवेंट चल रहा था, या फिर अगर प्रेस में कोई न्यूज़ आई है, कोई क्लिपिंग्स आई है, तो उसने क्या कितनी जगह में आपकी ब्रांड को या प्रोडक्ट के लोगों को मेंशन किया है। क्लियर? जैसे फॉर एग्जांपल आप ये देखें, ये फीफा वर्ल्ड कप का हमें दिखा रखा है। फीफा वर्ल्ड कप है, टेलीविज़न पे आता है, या आप कोई भी इवेंट देखते हैं, आईपीएल देखते हैं, आईपीएल भी आप देखते होंगे, तो जो भी इवेंट आप टीवी पे देखते हैं तो आप कैसे मेजर कर सकते हैं उसकी सक्सेस को कि कितनी देर के लिए जो टेलीविज़न की मीडिया ने कवरेज किया है आपके ब्रांड को नंबर ऑफ सेकंड्स के लिए कितनी देर के लिए किया है, या अगर न्यूज़पेपर में उसने कुछ क्लिपिंग्स डाली है उस इवेंट से रिलेटेड, तो वहाँ आपकी जो इमेज है उस इमेज में आपका बैनर है, पोस्टर है या लोगो है, कोई चीज़ है क्या, तो वो आप वहाँ से देख के नंबर ऑफ सेकंड्स कि कितनी सेकंड्स के लिए आपकी ब्रांड के नेम पे या लोगो पे कितनी देर के लिए वो टेलीविज़न का फोकस गया था, कितनी देर के लिए टेलीविज़न ने उसको कवर किया, वहाँ से आप मेजर कर सकते हैं। जैसे ये फ्लाई एमिरेट्स हैं, ये जब टीवी पे दिखा होगा तो जब ये यहाँ से गोल कर रहे थे तो एक बार ये फ्लाई एमिरेट्स कितने सेकंड्स के लिए दिखा है टेलीविज़न पे। क्लियर? या अगर कोई न्यूज़पेपर में क्लिपिंग्स आई है तो जो इमेज आई है क्या उसमें हमारी ब्रांड का क्लिपिंग का कुछ है या नहीं है। क्लियर? तो इन चीज़ों से आप उसकी सक्सेस को मेजर कर सकते हैं, अदरवाइज नहीं। तो आपको देखना है कितनी नंबर ऑफ सेकंड्स के लिए आपकी ब्रांड टेलीविजन की स्क्रीन पे क्लियरली विजिबल थी, या अगर प्रेस में कोई क्लिपिंग्स थी तो क्या उसमें उसका कोई जिक्रा है या नहीं। These potential impressions can translate into the dollar cost of actually advertising in the particular vehicle. ये कह रहा है इसके थ्रू आप ये भी देख सकते हैं कितनी डॉलर एक्चुअल कॉस्ट आपको पड़ी है उस एडवर्टाइजिंग की। क्लियर? उस पर्टिकुलर व्हीकल के लिए, जैसे टीवी में आया तो कितनी कॉस्ट हम बांट दें, या न्यूज़पेपर में भी आया तो उसमें डिस्ट्रीब्यूट कर दें। Some industry consultants estimate that 30 second of logo exposure during a televi-, television event can be worth 6%, 10% or as much as 25% of 30 second TV ad spot. ये कह रहा है बहुत सारे इंडस्ट्री के जो कंसल्टेंट्स हैं उनका मानना है अगर कोई भी इवेंट टेलीविज़न पे चल रहा है और उस इवेंट के ड्यूरिंग आपका जो लोगो है ब्रांड का, प्रोडक्ट का या कॉर्पोरेट का, वो अगर 30 सेकेंड्स के लिए विजिबल है टेलीविज़न की स्क्रीन पे जब वो इवेंट चल रहा है, तो उसकी वैल्यू कितनी है, 6%, 10% या ज़्यादा से ज़्यादा 25% of a 30 second TV ad spot. और अगर आप उसकी बजाय टीवी में अपनी ऐड देते हैं, टीवी में अगर आप अपनी एडवर्टाइजमेंट दे रहे हैं तो वो 30 सेकंड के लिए तो चलेगी नहीं, वो तो बार बार रिपीट होती है एडवर्टाइजमेंट, तो वो बार बार रिपीट होगी। लेकिन इवेंट में सिर्फ अगर आपको 30 सेकंड्स की लोगो एक्सपोजर मिला है जब वो इवेंट चल रहा है, क्योंकि इवेंट तो हम लाइव देखते हैं, मैच जो अभी आप देख रहे हैं इंटरनेशनल लेवल के हों या नेशनल लेवल के, तो वो एक दो घंटे के लिए जितनी देर के लिए भी चल रहा है, अगर उसमें 30 सेकेंड्स का अगर आपका लोगो का एक्सपोजर हुआ है तो आप ये मान के चलें इस 30 सेकेंड की जो ये टीवी एड है इसके जो रिजल्ट्स हैं वो जो 30 सेकेंड का लोगो एक्सपोजर है वो सिर्फ इसके या तो 6% के इक्वल है या 10% या ज़्यादा से ज़्यादा इसके 25%। तो आप यहाँ से देख सकते हैं कि ज़्यादा बेनिफिशियल टीवी की एड है क्योंकि वो बार बार आपकी एडवर्टाइजमेंट को रिपीट करेगा। लेकिन जो ये इवेंट है, इवेंट में सिर्फ हो सकता है आपका लोगो सिर्फ 30 सेकेंड्स के लिए टेलीविजन पे एक्सपोज हुआ हो। क्लियर? तो अगर हम इंडस्ट्रियलिस्ट की बात करें तो वो कहते हैं कि भी ये उस टीवी कमर्शियल के कंपैरिजन में सिर्फ 10% या 25% ज़्यादा ज़्यादा वर्थ रखता है। Although supply side methods provide quantifiable measures, ये कह रहा है वैसे तो जो सप्लाई साइड के मेथड्स हैं उनसे आप क्वांटिफाई कर सकते हैं कि भी 10%, 30 सेकेंड जो भी है। Equating, equating media coverage with advertising exposure ignores the content of the respective communication. लेकिन ये कह रहा है एक चीज़ गलत है, अगर आप मीडिया की कवरेज को एडवर्टाइजिंग एक्सपोजर के साथ कंपेयर कर रहे हैं तो आप उस कम्युनिकेशन का रिस्पेक्टिव जो कंटेंट है उसको इग्नोर कर रहे हैं, क्योंकि हमने ये तो देख लिया कि 30 सेकंड की टीवी एडवर्टाइजिंग है और 30 सेकंड का ही हमें इवेंट के थ्रू एक्सपोजर मिला है, तो हम इन दोनों को इक्वेट करके देख रहे हैं। लेकिन आप ये देखें आप इसमें किस चीज़ को इग्नोर कर रहे हैं। टाइमिंग्स तो आपने देख ली कि भी 30 सेकंड हमें इवेंट के थ्रू लोगों का एक्सपोजर मिला है और 30 सेकंड की हमारी टीवी, लेकिन आपने इसके कंटेंट को इग्नोर कर दिया। The advertiser uses media space and time to communicate a strategically designed message. ये कह रहा है जब एडवर्टाइजर किसी भी मीडिया की स्पेस को या टाइम को यूज करता है तो जो भी उसका डिजाइंड मैसेज है स्ट्रेटेजिकली वो उसको कम्युनिकेट करता है। जब आप टीवी पे ऐड देते हैं तो अपने अकॉर्डिंग देते हैं, आपका मैसेज होता है जो आपने डिज़ाइन किया होता है, आप उसी के लिए तो पे करते हैं, इसीलिए आप मीडिया की स्पेस लेते हैं या मीडिया का टाइम लेते हैं। अगर टीवी पे दे रहे हैं, मीडिया की स्पेस में मैगजीन्स वगैरह में दे रहे हैं, तो वहाँ आपका जो मैसेज है वो डिज़ाइंड होता है। Media coverage and telecast only expose the brand and don't necessarily embellish its meaning in any direct way. लेकिन अगर हम मीडिया कवरेज की बात कर रहे हैं, आपने मीडिया कवरेज को और एडवर्टाइजिंग को कंपेयर तो कर दिया क्वांटिफाई में कि 30 सेकेंड का इवेंट में मिल रहा है, 30 सेकेंड की ही टीवी पे ऐड मिल रही है, वो तो कर दिया, लेकिन आपने ये तो नहीं देखा कंटेंट दोनों का सेम नहीं है। क्योंकि जब आप मीडिया को यूज़ करके कोई भी टाइम बाय करते हैं या स्पेस बाय करते हैं तो आप एक मैसेज भेजते हैं, एड में आपका एक मैसेज जाता है जो आप टारगेट ऑडियंस तक पहुंचाना चाहते हैं। लेकिन जब मीडिया कवरेज होती है इवेंट के थ्रू, वो सिर्फ आपके ब्रांड को एक्सपोज करता है, कोई भी उसके साथ मैसेज नहीं जाता। अब ये जैसे आपने अभी मैंने आपको दिखाया था, तो यहाँ सिर्फ फ्लाई एमिरेट्स का एक लोगो दिख रहा है आपको, ब्रांड नेम दिख रहा है, क्या इसके साथ कोई मैसेज भी आपके पास आ रहा है? नहीं। कईयों को तो ये नहीं पता होगा फ्लाई एमिरेट्स किस प्रोडक्ट को सेल करती है या क्या ये सर्विसेज देती है। तो इसका कहने का मतलब है कि जो इंडस्ट्रियलिस्ट कह रहे हैं कि 30 सेकेंड की टीवी कमर्शियल अच्छी है as compare to 30 second of logo, क्योंकि उसमें आप क्या कर सकते हैं, एडवर्टाइजमेंट में आप अपने मैसेज को भी भेज सकते हैं। लेकिन जो मीडिया कवरेज होती है इवेंट्स के थ्रू, उसमें सिर्फ आपकी ब्रांड ब्रांड दिखती है, उसके पीछे का कोई भी मीनिंग नहीं दिखता। Although some public relations professionals maintain that positive editorial coverage can be worth 5 to five to 10 times the equivalent advertising value, sponsorship rarely provides such favorable treatment. और इसीलिए बहुत सारे जो हमारे प्रोफेशनल्स हैं उनका कहना है कि अगर आपकी कोई पॉजिटिव एडिटोरियल कवरेज है वो 5 से 10 गुना अच्छी है एज कंपेयर टू आपकी स्पॉन्सरशिप, क्योंकि स्पॉन्सरशिप में इतना फेवरेबल ट्रीटमेंट आपको नहीं मिलता, सिर्फ आपकी एक ब्रांड का लोगो या ब्रांड नेम या कंपनी का नेम ही तो दिखाया जाता है, वो भी सिर्फ 30 सेकेंड 40 सेकेंड्स इसके लिए। इसके कंपैरिजन में अगर आपकी कोई पॉजिटिव एडिटोरियल कवरेज है, अगर आप न्यूज़पेपर में या मैगजीन में अपना स्पेस बाय करके वहाँ आप अपनी एडवर्टाइजमेंट या कोई भी मैसेज भी भेजते हैं तो वो ज़्यादा बेटर है as compare to 30 second का वो एक्सपोजर जो इवेंट आपको दे रहा है। क्लियर? उसके बाद है हमारा demand side method, identifies the sponsorships effect on consumers. Demand side में हम देखते हैं कि भी हमारी स्पॉन्सरशिप का कंज्यूमर्स पे क्या इफेक्ट हुआ है, उनकी ब्रांड नॉलेज पे, कि भी क्या उनको ब्रांड की नॉलेज हुई भी है या नहीं। Marketers can survey spectators to measure their recall of the event and their resulting attitudes and intentions toward the sponsor. ये कह रहे हैं आप सर्वे कर सकते हैं, मार्केटर क्या करे, सर्वे कर ले, उसमें देखें कि भी जो हमारे कस्टमर्स हैं, टारगेट ऑडियंस है, क्या उनको वो इवेंट याद भी है और क्या उनका रिजल्टिंग, अगर उन्होंने हमारे लोगों को या ब्रांड के नेम को इवेंट के थ्रू देखा है तो क्या उनका एटीट्यूड है, क्या इंटेंशंस हैं स्पॉन्सर की तरफ, मार्केटर की तरफ उनका अब इवेंट को देखने के बाद क्या इंटेंशन है या क्या एटीट्यूड है। तो ये हम मेजर कर सकते हैं सर्वे के थ्रू। तो हमने दो चीज़ें देख ली, कि जब आपको रिजल्ट्स को मेजर करना है, एक है सप्लाई साइड। सप्लाई साइड में हम क्वांटिफाइल मेजर्स का यूज़ करते हैं कि भी आप ये देखते हैं कितनी देर मीडिया ने आपको कवरेज किया टेलीविज़न पे, और अगर उनकी इवेंट की कोई क्लिपिंग्स आई है तो क्या उसमें आपको कितना स्पेस मिला है, क्या आपका नाम या उस फोटो में आपका ब्रांड दिखाया गया है या नहीं। जैसे अब यहाँ एक बात बताओ, ब्रांड्स तो और भी लगे हुए थे यहाँ, लेकिन इन्होंने फ्लाई एमिरेट्स वाला ही एग्जाम्पल में क्यों डाला? तो इसे हम बोलेंगे मीडिया क्लिपिंग्स, कि मीडिया में जो क्लिपिंग्स गई वो फ्लाई एमिरेट्स वाली ही क्यों गई, और भी तो बहुत सारी पिक्चर्स क्लिप हुई होंगी इस इवेंट्स के इस इवेंट के दौरान, तो उनको भी डल, डाल सकते थे। तो यहाँ से मेजर कर सकते हैं कि भी आपको वो वर्थ हुआ है या नहीं। अब और कंपनीज का तो यहाँ मैं आपको एग्जांपल नहीं दे रही, लेकिन इनकी प्रमोशन तो देखो हो रही है, बुक्स में भी ये पोस्टर आ रहा है। तो इन चीज़ों से हम मेजर कर सकते हैं इफ़ेक्ट को कि क्या इफ़ेक्ट हुआ है। लेकिन बहुत सारे इंडस्ट्री कंसल्टेंट्स की अगर हम मानें या प्रोफेशनल्स की मानें तो उनका कहना है कि भी मीडिया कवरेज जो इवेंट आपको देता है उसके कंपैरिजन में एडवर्टाइजिंग या कोई भी पॉजिटिव एडिटोरियल कवरेज ज़्यादा अच्छा है एज़ कंपेयर टू इवेंट के एक्सपोजर से। क्लियर? डिमांड साइड में भी हमने देख लिया कि भी आप सर्वे करके कस्टमर्स का ये देख सकते हैं इवेंट के बाद उनका स्पॉन्सर की तरफ क्या एटीट्यूड है, क्या इंटेंशन है। ये थी हमारी आज की वीडियो। अगर आपको कोई भी डाउट होता है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। इसके बाद सिर्फ हमारा क्या रह जाएगा, क्रिएटिंग एक्सपीरियंसेस। फिर हमारा जो थर्ड मेथड है इवेंट एंड एक्सपीरियंसेस वाला वो भी कंप्लीट हो जाएगा, और फोर्थ मेथड सिर्फ रह जाएगा हमारा पब्लिक रिलेशंस। फिर ये चैप्टर हमारा कंप्लीट हो जाएगा पब्लिक रिलेशंस के बाद। तो जितने भी मेरे व्यूअर्स हैं उन सभी से एक ही रिक्वेस्ट है मेरी, मैं आपके लिए इतने एफर्ट्स यहाँ लगा रही हूँ, एक एक लाइन को यहाँ आपके लिए ऐसे डिक्टेट करती हूँ या फिर इतने अच्छे से आपको समझाने की कोशिश करती हूँ कि भी एक भी लाइन PHILIP KOTLER की बुक की आपकी ना छूटे। तो आप सभी से रिक्वेस्ट है प्लीज़ वीडियोस को शेयर कर दिया करो अपने फ्रेंड्स के साथ, रिलेटिव्स के साथ या जितने भी आपके स्टडी ग्रुप्स हैं। और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि बहुत सारे व्यूअर्स अभी भी सिर्फ वीडियोस को देखते तो हैं लेकिन उन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा। तो प्लीज़ आप सभी से रिक्वेस्ट है चैनल को सब्सक्राइब कर लें Deesha Classes, और जितना हो सके चैनल को और वीडियोस को प्रमोट करें। Thank you for watching Deesha Classes.